Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे यूरिन इन्फेक्शन के बारे में। तो हम सीखेंगे यूरिन इन्फेक्शन होने के कारण क्या है, कि कौन से ऐसे रीजंस के कारण यूरिन इन्फेक्शन होता है। साथ ही जानेंगे उसके लक्षण क्या होते हैं कि जिसको हम सिम्टम्स कहते हैं, और किस तरह से ये कंडीशन का हम इलाज कर सकते हैं। तो उसकी डिटेल स्टडी करते हैं आज के लेक्चर के अंदर। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस कर सकते हैं disease and medicine related course PharmaRocks की ऐप पर, जहां सीखे दवाइयों के बेसिक यूज़ के बारे में, उनके डोज के बारे में, उनके side effect, warning and contraindications, वो भी एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में सरल भाषा में PHARMAROCKS की ऐप पर। तो अभी डाउनलोड करिए PHARMAROCKS एंड्रॉइड एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पे, APPLE iPhone app app store पे। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर 9016312020 नंबर पे आप कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो अब समझते हैं यूरिन इन्फेक्शन के बारे में। तो यूरिन इन्फेक्शन एक ऐसी मेडिकल कंडीशन है कि जो बैक्टीरिया के कारण होती है, और बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण हमारे यूरिनरी ट्रैक के अंदर कुछ प्रॉब्लम्स होते हैं कि स्पेशली वहाँ पे सूजन हो जाती है और बैक्टीरियल इन्फेक्शन वहाँ पे फैलता है। तो उसके कारण चेंजेस क्या होते हैं वो आप समझिए। तो यूरिन का जो कलर होता है वो चेंज हो सकता है, फिर उसकी जो स्मेल होती है वो भी चेंज हो सकती है कि यूरिन की जो स्मेल है वो चेंज हो जाएगी। साथों साथ आपको पेन होगा यूरिनरी ट्रैक के अंदर, फिर दर्द हो सकता है वहाँ पे यूरिनरी ट्रैक के अंदर, और बर्निंग सेंसेशन मतलब कि जो पेशाब करने आप जाते हैं तो उस वक्त आपको जलन होती है। तो ये कुछ प्राइमरी सिम्टम्स या फिर चेंजेस होते हैं बॉडी के अंदर कि जब आपको यूरिन इन्फेक्शन होता है। तो अब आपको पता होना चाहिए कि यूरिनरी ट्रैक क्या है पहले, कि जिसका ये इन्फेक्शन होता है। तो यूरिनरी ट्रैक के अंदर हम देखें तो किडनीज होती है, कि ये वाला जो यूरिनरी ट्रैक आप देखो तो ये नॉर्मल वाला है ये वाले डायग्राम में, कि यहाँ पे आप हेल्दी किडनीज देख सकते हैं, फिर यूरेटर का पोर्शन देख सकते हैं, यूरेटर से आगे रहता है ब्लेडर और फिर यूरेथ्रा। तो ये जो पूरा ट्रैक तैयार होता है उसको हम कहते हैं यूरिनरी ट्रैक। तो इसी में फैलता है इन्फेक्शन के, समझो कि बैक्टीरिया ये यूरेथ्रा के थ्रू आपकी बॉडी के अंदर एंटर होते हैं। कि इसको समझ लो कि पॉइंट में ए लिखता हूँ, तो यहाँ से बैक्टीरिया जो है वो आपके बॉडी के अंदर एंटर होते हैं और फिर वो आगे ये यूरिनरी ट्रैक में ट्रैवल करते हैं। कि समझो कि यूरेथ्रा से आगे पॉइंट बी तक जाते हैं, कि जिसको समझो कि ये ब्लेडर का भाग है, फिर ब्लेडर से आगे वो एंटर हो सकते हैं यूरेटर के अंदर, तो इसको हम लिख देते हैं सी वाला पोर्शन, और वहाँ से आगे डी मतलब कि पहुंच सकते हैं किडनीज तक। तो इस तरह से उनका ये पूरा पाथवे तैयार हो जाएगा। तो जब आपके बॉडी के अंदर ये बैक्टीरिया फिर माइक्रो ऑर्गेनिज्म यूरेथ्रा के थ्रू एंटर होते तो वो आगे किडनी तक पहुंच सकते हैं और ये पूरे ट्रैक के अंदर वो अपना इन्फेक्शन जो है वो लगा सकते हैं कि जिसके कारण क्या होता है, यूरिनरी ट्रैक के अंदर इन्फ्लेमेशन आ जाती है, मतलब कि सूजन आ जाती है, वो पोर्शन डैमेज होता है और उसी के कारण आपको जो है वो अलग अलग सिम्टम्स जो है वो डेवलप हुए देखने को मिलते हैं। तो एपिडेमियोलॉजी मतलब समझे मतलब कि वर्ल्ड वाइड कितने लोग प्रभावित होते हैं यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन से। तो सालाना हम एस्टिमेशन लगाए तो एटलीस्ट 150 मिलियन लोग हर साल यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन से जो है वो प्रभावित होते हैं कि जिनकी एज रहती है एक साल से लेकर 50 साल की एज के सभी लोग यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन से प्रभावित होते हैं। आगे समझे उसके कोजेस और रिस्क फैक्टर के कौन से कारण से आपको यूटीआई होता है। तो सबसे पहला एक रीज़न है कि माइक्रोबियल इन्फेक्शन, कि अगर आपको बैक्टीरिया का इन्फेक्शन होता है या फिर जितने भी अलग अलग माइक्रोबियल्स होते हैं जैसे कि पैरासाइट्स होते हैं और फूग वगैरह होती है, बैक्टीरिया होते हैं, उनके कारण आपका यूरिनरी ट्रैक्ट जो है वो संक्रमित होता है, उनके इन्फेक्शन के कारण तो आपको यूटीआई हो सकता है। सेकंड देखें तो जो बैक्टीरिया है स्पेशली कि जो हमारे यूरिनरी ट्रैक्ट में एंटर होते हैं, जैसे मैंने आपको समझाया कि यूरेथ्रा से वो एंटर होते हैं और वो आगे जाके किडनी तक वो पहुंच सकते हैं और वहाँ पे अपना इन्फेक्शन जो है वो प्रोड्यूस कर सकते हैं। फिर ये बैक्टीरिया हमारे जो मेन ट्यूब होती है कि जिसको मूत्रनली हम कहते हैं, तो उसके थ्रू एंटर होके आगे पूरे यूरिनरी ट्रैक्ट में इन्फेक्शन फैलाते हैं। और ये जो यूरेथ्रा का जो भाग होता है कि ये वाला, वो पुरुषों के कंपेयर में महिलाओं में ये काफ़ी शॉर्ट होता है, जिनके कारण महिलाओं में ये इन्फेक्शन जो है वो काफ़ी झड़प से फैलता है और बार बार उनको यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन होते हैं। तो अब समझते हैं उसके कुछ दूसरे रीज़न कि अगर आपने रीजेंट में डायफ्राम वगैरह यूज़ किया है स्पर्मिसाइड के साथ तो उसके कारण आपको जो वो यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन हो सकता है कि जो एक बर्थ कंट्रोल का एक टेक्निक है। सेकंड हम देखें तो फ्रीक्वेंट सेक्सुअल इंटरकोर्स वगैरह होते रहते हैं या फिर आप अनप्रोटेक्टेड सेक्सुअल एक्टिविटीज़ करते हैं कि जिसके कारण भी यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन हो सकता है। Because एक पार्टनर को यूटीआई है तो वो दूसरे को फैल सकता है, या फिर आप प्रॉपर हाइजेनिक कंडीशन मेंटेन नहीं करते तो भी आपको यूटीआई हो सकता है due to the sexual intercourse. फिर और सेक्सुअल पार्टनर जो है वो आपके चेंज होते रहते हैं या फिर एक से ज़्यादा पार्टनर के साथ आप ये इस तरह के रिलेशनशिप बनाते हैं तो भी आपको यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन हो सकता है। फिर आपके पास्ट में आपको यूटीआई हुआ था तो भी आप यूटीआई से संक्रमित हो सकते हैं कि अगर पिछले एक साल में आपको यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन हुआ था तो भी आपको यूटीआई हो सकता है। फिर और ऐसी मैटरनल हिस्ट्री रही है आपके यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन की तो भी आपको यूटीआई हो सकता है। फिर जिन लोगों को डायबिटीज़ होता है उनके लिए भी एक रिस्क रहता है यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन होने का। फिर पुअर हाइजीन, मतलब कि आप स्वच्छता नहीं रखते, जो भी हमारे, तो हाइजीन एक फैक्टर बनता है कि आप जो यूटीआई हो सकता है कि अगर आप पुअर हाइजीन रखते हैं, मतलब कि प्रॉपर स्वच्छता नहीं रखते आप, तो भी आपको यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन हो सकता है। या फिर जो कैथेटर लगाते हैं उसके कारण भी कई बार यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन हो जाते हैं। दूसरे कुछ रीजंस हम देखें यहाँ पे तो कॉन्स्टिपेशन के, कई बार कब्ज़ होता है और उसके दौरान भी आपको यूटीआई जो है वो लग सकता है। फिर डायरिया है और डायरिया में आप प्रॉपर प्रिकॉशंस नहीं रखते, प्रॉपर क्लीनलीनेस नहीं रखते, हाइजीनिक कंडीशन मेंटेन नहीं रखते डायरिया के दौरान, तो भी आपको यूटीआई हो सकता है। फिर अगर आपको किडनी स्टोन हुआ है और किडनी स्टोन में आप प्रॉपर मेडिकेशंस नहीं लेते तो भी उसके कारण आपको यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन हो सकता है। फिर आप अनहाइजीनिक मीट वगैरह यूज़ करते हैं, बर्थ कंट्रोल पिल्स यूज़ कर रहे हैं, या फिर लंबे समय तक आपके पेशाब को रोक के रखते हैं तो भी आपको यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन हो सकता है। आगे समझते हैं उसके सिम्टम्स के बारे में। तो आपको जलन होती है कि जब भी आप पेशाब करने जाते हैं, जब यूरिनेशन के लिए जाते हैं तो आपको दर्द होता है और जलन होती है कि जिसको कहा जाता है कि बर्निंग होना या फिर पेन होना। फिर फ्रीक्वेंट यूरिनेशन, मतलब कि आपको बार बार यूरिन करने के लिए जाना पड़ता है। यूरिनरी फ्रीक्वेंसी और उसकी अर्जेंसी काफ़ी जो है वो बढ़ जाती है। दूसरा हम देखें तो कई बार आपका ब्लेडर खाली हो तो भी आपको ऐसा फील होता है कि आप यूरिन करने जाओ, तो उसको एक ऐसे कंडीशन कहते हैं कि यूरिन जमा ना हुआ हो ब्लेडर के अंदर तो भी आपको ऐसा फील हो अंदर से कि आपको यूरिन करने के लिए जाना पड़ेगा, तो ये एक सिम्टम है। फिर चौथा हम देखें तो कई बार यूरिन के अंदर जो है वो ब्लड आता है, तो ये एक सिम्टम डेवलप होता है। उसके बाद हम देखें तो आपके लोअर एब्डोमेन के अंदर आपको जो प्रेशर जैसा फील होता है, क्रैम्प्स होता है, दर्द होता है कि जो स्पेशली लोअर एब्डोमिनल के रीजन में रहता है कि जो यहाँ पे हमारा यूरिनरी ट्रैक बॉडी के अंदर मौजूद है। तो यहाँ पे आप देखो तो आपको पेल्विक पेन हो सकता है और स्ट्रॉन्ग यूरिन स्मेल की यूरिन की स्मेल जो है वो आपको बदबूदार लगेगी या फिर काफ़ी स्ट्रॉन्ग स्मेल आएगी। फिर burning sensation during the urination, मतलब कि जब यूरिन करने जाते हैं तब आपको वहाँ पे जलन होती है। तो ये सब सिम्टम्स जो है वो डेवलप होते हैं यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शंस के दौरान। तो यहाँ पे जो इमेजेस के अंदर दिखा है कि एक सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज के कारण भी ये होता है कि एसटीडी है और उसके दौरान आप अनप्रोटेक्टेड सेक्सुअल रिलेशनशिप बनाते हैं तो भी आपको यूटीआई हो सकता है। फिर उससे बच कैसे सकते हैं, तो आप जो है अपने जो जेनिटल्स होते हैं वो अच्छे से वॉश करें सेक्सुअल रिलेशनशिप के बाद। उसके बाद आपको पानी जो है वो काफ़ी ज़्यादा पीना चाहिए और अच्छे से आपके जो इंटरनल ऑर्गन्स वगैरह है एज वेल एज जो आपके यूरिनरी ट्रैक के रिलेटेड जो ऑर्गन्स हैं उनकी रेगुलर जांच कराते रहनी चाहिए, एज वेल एज प्रॉपर आपको हाइजीनिक कंडीशन मेंटेन करनी चाहिए। दूसरे कुछ सिम्टम्स हम देखें तो यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन जब आपको होता है तो कुछ दूसरे सिम्टम भी डेवलप होते हैं, जैसे कि आपको बुखार आ जाता है, फीवर जैसी कंडीशन, कई बार आपको ठंड लगती है, लोअर बैक पेन होता है, या फिर आपके साइड बैक में भी काफ़ी दर्द हो सकता है, मतलब कि कमर दर्द एक फैक्टर बनता है इसके अंदर, और आपको उल्टी होती है और वॉमिटिंग जो हम कहते हैं, और जी घबराना जैसी कंडीशन फील होती है। तो ये कुछ सिम्टम्स डेवलप होते हैं यूटीआई के दौरान। अब यूटीआई के हम टाइप्स देखें तो कौन से अलग अलग टाइप का यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन हो सकता है। तो एक सिस्टाइटिस है कि जिसके अंदर स्पेशली जो ब्लेडर का जो पोर्शन होता है वो संक्रमित होता है, कि वहाँ पे जो है वो बैक्टीरिया के कारण जो इन्फेक्शन फैलता है तो वहाँ पे सूजन देखने को मिलती है और वहाँ पे आपको जो है वो पेन जैसा फील होता है और आप ऐसा फील करते हैं कि आपको रेगुलर जो है वो यूरिन करने जाना पड़ता है। एज वेल एज अगर यूरिन ब्लेडर में जमा ना हुआ हो तो भी आप ऐसा फील करें कि आपको यूरिन करने जाना पड़ेगा। तो ऐसे सिम्टम्स डेवलप होते हैं सिस्टाइटिस के अंदर कि जिसके अंदर स्पेशली हम कह सकते हैं कि ब्लेडर का इन्फेक्शन और वहाँ पे सूजन हो जाना, वहाँ का जो पोर्शन होता है वो रेडनेस वहाँ पे हो जाती है और आपको ये कुछ सिम्टम्स जो है वो डेवलप होते हैं। फिर दूसरा जो है कि पायलोनेफ्राइटिस करके कि जिसके अंदर किडनीज प्रभावित होती है, कि जब ये यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन किडनीज तक पहुंचता है तो हमारे किडनीज जो है वो इन्फेक्टेड होती है, चाहे एक साइड के या फिर दूसरे साइड के या फिर दोनों किडनीज इसमें संक्रमित हो सकती है। और इसके कारण आपको जो है वो क्या हो जाता है कि बुखार आता है, ठंड लगती है, नोजिया वॉमिटिंग जैसा फील कर सकते हैं और आपके अपर बैक या फिर लोअर साइड में आपको जो है वो दर्द हो सकता है, मतलब कि कमर दर्द जैसा आप फील करते हैं। तो ये कही जाती है कंडीशन पाइलोनेफ्राइटिस की, जिसके अंदर हमारे किडनीज के अंदर सूजन आ जाती है यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन के कारण। आगे हम देखें तीसरा एक टाइप उसका, तो वो है यूरेथ्राइटिस की, जिसके अंदर यूरेथ्रा का जो पोर्शन होता है वहाँ पे सूजन आ जाती है और उसके कारण जब आप यूरिन पास करते तो उस वक्त आपको काफ़ी जलन होती है और कई बार डिस्चार्ज भी ऐसा आता है कि फाउल डिस्चार्ज आता है वहाँ पे, या फिर यूरिन का कलर चेंज होता है, पस भी कई बार देखने को मिलता है यूरिन के अंदर। तो ये सिम्टम्स डेवलप होते हैं कि ये जो ब्लेडर के बाद का जो पोर्शन है कि जो यूरिन को हमारी बॉडी में से बाहर निकालने में हेल्प करती है, कि जिसको यूरेथ्रा हम कहते हैं। तो यहाँ पे देखो कि जो यूरेथ्रा का पोर्शन के ऊपर जब सूजन आ जाती है तो ये कुछ प्रॉब्लम्स डेवलप होते हैं।
तो इसके डायग्नोसिस की हम बात करें तो किस तरह से हम उसका डायग्नोसिस कर सकते हैं। तो सबसे पहले किसी को ऐसे सिम्टम्स डेवलप हो रहे हैं तो उसको सबसे पहले अपना यूरिन टेस्ट करवा लेना चाहिए कि जिससे पता चल सकता है कि आपको यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन किस टाइप के बैक्टीरिया से हुआ है। और फिर आप जो है वो यूरिन का एक कल्चर टेस्ट भी करवा सकते हैं कि जिससे कौन से टाइप के बैक्टीरिया से यूटीआई हुआ है वो भी पता चल सकता है। फिर कुछ इमेजेस जैसे कि आप अल्ट्रासाउंड करा सकते हैं आपके पेल्विक रीजन का, सीटी स्कैन करवा सकते हैं, एमआरआई, और कई बार सिस्टोस्कोप करके भी प्रॉपर अंदर से यूरिनरी ट्रैक्ट की जांच की जाती है कि जिससे पता चलता है कि आ, कौन से टाइप का यूटीआई आपको हुआ है। तो मेल और फीमेल दोनों टाइप की सिस्टोस्कोपी जो है वो की जाती है। फिर अब बात करते हैं ट्रीटमेंट की। तो ट्रीटमेंट में कुछ नेचुरल रेमेडीज़ भी आप कर सकते हैं कि जैसे कि आप सिनामन वाटर वगैरह ले सकते हैं कि जिससे यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में काफ़ी फ़ायदा होता है। फिर आप डाइट इस तरह से ले कि उस दौरान आप योगर्ट वगैरह खा सकते हैं, कुकुम्बर खा सकते हैं, फिर पानी ज़्यादा पीना चाहिए, फिर जो एप्पल साइडर विनेगर आता है वो आपको लेना चाहिए, पाइनएप्पल है और जिंजर टी वगैरह ले लेने से यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में काफ़ी फ़ायदा होता है। उसी तरह से आप कोरिएंडर के पाउडर को यूज़ कर सकते हैं, बेकिंग सोडा है, गार्लिक वगैरह है और इंडियन गोसबेरी की जिसको हम आंवला कहते हैं, और हॉट कॉम्प्रेस मतलब कि गर्म पानी से जो है वो थोड़ा सा सेक करना, या फिर जो पाउच आता है गर्म पानी भरने के लिए उसके अंदर पानी भर के आप जो है वो आपके पेल्विक रीजन में अच्छे से हॉट कॉम्प्रेस कर सकते हैं कि जिससे आपको यूटीआई में काफ़ी जो है वो सुकून फील होता है। अब समझते हैं मेडिकेटेड ट्रीटमेंट। तो ट्राईमिथोप्रिम या फिर सल्फामिथोक्साजोल का जो कॉम्बिनेशन आता है ये मेडिकेशन यूज़ की जाती है यूटीआई के अंदर कि जिसके अंदर सल्फामिथोक्साजोल और ट्राईमिथोप्रिम कॉम्बिनेशन में रहता है। फिर फॉस्फोमाइसिन के जो टैबलेट्स या फिर उसके एंटीबायोटिक्स प्रिस्क्राइब की जाती है। फिर फ्लॉक्सासिन्स के अंदर हम देखें तो नॉरफ्लॉक्सासिन यूज़ की जाती है, सिप्रोफ्लॉक्सासिन यूज़ की जाती है, लीवोफ्लॉक्सासिन भी दी जाती है पेशेंट को कि अगर उनको यूटीआई होता है। नाइट्रोफ्यूरेंटोइन है, फिर सेफालोस्पोरिन के अंदर सिफालेक्सिन है, सेफ्ट्रिएक्सोन है, तो ये सब एंटीबायोटिक की ट्रीटमेंट पेशेंट को प्रिस्क्राइब की जाती है कि अगर उनको यूटीआई होता है। फिर जब उनको दर्द होता है तो वो दर्द को कम करने के लिए भी कुछ दवाइयाँ यूज़ की जाती है यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन के अंदर, जैसे कि यूरिनरी एनाल्जेसिक के अंदर और फिनाजोपायरिडीन करके मेडिकेशन आती है कि जो 95 मिलीग्राम के अंदर अवेलेबल होता है, तो वो भी कई बार प्रिस्क्राइब की जाती है कि जो बर्निंग वगैरह होती है वो आपका कम करती है, यूरिनरी अर्जेंसी को कम करती है और जो पेन होता है यूरिनरी ट्रैक में उसको कम करने में हेल्प करता है। फिर जो कुछ एनाल्जेसिक दवाइयाँ होती है कि जैसे कि पैरासीटामोल है या फिर डाइक्लोफेनेक है, एसिक्लो है या फिर सेराटियोपेप्टिडेस जैसे एनाल्जेसिक मेडिकेशंस भी यूज़ की जाती है। और साथों साथ जो यूरिनरी एंटीसेप्टिक्स मेडिकेशंस होते हैं कि जिससे आपका यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन और ज़्यादा ना फैले, तो वो मेडिकेशंस दी जाती है कि जिसके अंदर मेथेनामाइन है या फिर मिथिलीन ब्लू जैसे यूज़ की जाती है। फिर यूरिन एसिडिफाइंग एजेंट जैसे कि सोडियम फॉस्फेट या फिर एंटीस्पाज्मोडिक एजेंट भी यूज़ किए जाते हैं कि जैसे कि हायोस्काइमिन है कि जैसे आपके जो स्टमक के अंदर जो स्पाजम्स आते हैं, जो दर्द होता है, क्रैम्प्स होता है, वो कम कर सके। फिर अगर किसी को पायलोनेफ्राइटिस है कि तो उसके अंदर कौन से मेडिकेशन सबसे ज़्यादा यूज़ होते हैं, तो सिप्रोफ्लॉक्सासिन 500 मिलीग्राम ट्वाइस डेली 7 दिन तक। अच्छे से समझ लीजिए कि ये जो सिप्रोफ्लॉक्सासिन के 500 मिलीग्राम के जो टैबलेट है वो ट्वाइस डेली मतलब कि दिन में दो बार जो है वो पेशेंट लेगा और 500 मिलीग्राम का ये टैबलेट और वो सेवन डेज तक, कि टोटल सात दिन तक पेशेंट जो है वो ये मेडिकेशन ले सकता है। और अगर आप आईवी से देते हैं तो शुरुआत में 400 मिलीग्राम जितना डोज दिया जाता है। फिर अगर आप T M P S M X use कर सकते करते हैं तो जो डबल स्ट्रेंथ आती है उसकी वो आप यूज़ कर सकते हैं और वो भी ट्वाइस डेली चौदह दिनों तक जो है वो दिया जाता है। और उसके साथ एक इनिशियली वन ग्राम डोज दिया जाता है सेफ्ट्रिएक्सोन का, कि जिससे अगर आपको पता नहीं है कि कौन से बैक्टीरिया के कारण हुआ है तो वो आप ट्रीट कर सकते हैं। फिर बात आती है अगर यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस प्रेगनेंसी के दौरान होता है तो उसके अंदर एम्पीसिलिन यूज़ कर सकते हैं। तो नाइट्रोफ्यूरेंटोइन जैसे मेडिकेशंस जो है वो सेफ कही जाते हैं कि यहाँ पे आप देखो कि पेनिसिलिन जो होती है इसमें एम्पीसिलिन ज़्यादा यूज़ की जाती है और नाइट्रोफ्यूरेंटोइन के यहाँ पे सस्टेन रिलीज टैबलेट देख सकते हैं जिसकी 100 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में ये प्रिस्क्राइब की जाती है और ये 500 mg की स्ट्रेंथ होती है इसकी एम्पीसिलिन की। सेफालोस्पोरिन्स में भी जो अलग अलग सेफालोस्पोरिन्स मेडिकेशन होते हैं जैसे कि हम सीखते हैं कि सेफेक्सिम वगैरह है, सेफ्ट्रिएक्सोन वगैरह है, सेफपोडोक्सिम प्रॉक्सेटिल वगैरह है, तो वो सब मेडिकेशन भी यूज़ की जाती है यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन के इलाज में। फिर पुरुषों में जो यूटीआई होता है कि उसके अंदर जो सात से लेकर चौदह दिन का जो कोर्स है वो फ्लोरोक्विनोलोन्स का, कि जिसके अंदर आप और नॉरफ्लॉक्स वगैरह है, सिप्रोफ्लॉक्स है या फिर लिवोफ्लॉक्सासिन आप यूज़ कर सकते हैं, या फिर दूसरा ऑप्शन रहता है T M P S M X का कि जो डबल स्ट्रेंथ रहता है, तो आप ये वाला यूज़ करें फॉर्मुलेशन या फिर ये वाला, तो इसमें से कोई भी एक जो है वो सिलेक्ट कर सकते हैं और ये सात से लेकर चौदह दिन की ट्रीटमेंट रहती है। और अगर ट्रीट कंडीशन ऐसी है तो कई बार बारह वीक तक भी उसकी ट्रीटमेंट चलती है।
फिर अगर फंगल के कारण हुआ है यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन तो उसके अंदर फ्लूकोनाजोल जो है वो यूज़ किया जाता है और फ्लूकोनाजोल के जो टैबलेट है वो दो सौ से लेकर चार सौ मिलीग्राम की जो टैबलेट होती है वो पेशेंट यूज़ कर सकता है पर डे। कि यहाँ पे आप देखो कि फ्लूकोनाजोल 150 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में और ये और दूसरा मेडिकेशन है फ्लूसाइटोसिन है, तो वो भी यूज़ कर सकते हैं। दोनों में से कोई एक ली जाती है कि चाहे आप फ्लूकोनाजोल यूज़ कर सकते हैं या फिर फ्लूसाइटोसिन। तो ये ऑप्शंस रहते हैं यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस के इलाज के। फिर अगर कैथेटर के कारण किसी को यूटीआई हुआ है तो सात से चौदह दिन का एंटीबायोटिक का कोर्स रहता है कि जिसके अंदर जो अभी हमने आगे एंटीबायोटिक डिस्कस किए वो पेशेंट दे सकता है। और, और इसके अंदर एक ऑप्शन ये था कि अगर आप कैथेटर को अवॉइड करें तो ही एक अच्छा है कि avoidance is better than cure जो कहा जाता है कि आप अवॉइड कर सकते हैं तो ज़्यादातर अवॉइड करिए कैथेटर को कि जिससे यूटीआई से जो है वो प्रिवेंट हो सके। तो ये था special video lecture urinary tract infection के बारे में। तो ऐसे ही सीखे दवाइयों के बेसिक यूज़ के बारे में, उनके dose, side effect, warning and contraindication, वो भी सरल भाषा में एक साल तक PHARMAROCKS की ऐप ऊपर अफोर्डेबल प्राइस के अंदर। तो अभी डाउनलोड करिए आप PHARMAROCKS और एक्सेस करिए ये कोर्सेज को। व्हाट्सएप कर सकते हैं 9016312020 पे और Android user Android app download कर सकते हैं iPhone यूज़र ऐप स्टोर से। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.